हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे सकट चौथ के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि सकट चौथ के दिन कौन से समय पर चांद निकल सकता है। तो इस वीडियो में मैं कुछ शहरों के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आप कुछ और शहरों के बारे में जानना चाहते हो तो मैंने पहले से ही एक वीडियो बना दी है, आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। तो इस वीडियो में मैं सकट चौथ के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि सकट चौथ के दिन कौन-कौन से समय पर कौन-कौन से शहर में चांद निकल सकता है। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शिमला के बारे में आपसे मैं डिस्कस करना चाहता हूं। शिमला में जो चांद का समय निकलने का वो आठ बजकर फिफ्टी सेवन मिनट है, लेकिन आप चांद को काफ़ी अच्छे तरीके से नौ बजकर पैंतीस मिनट के आसपास देख पाओगे। शिमला के बाद बात करते हैं पानीपत की। पानीपत में जो चांद का समय है वो रात के नौ बजे है, लेकिन जय चांद आपको नौ बजकर चालीस मिनट के बाद ही काफ़ी अच्छे तरीके से आपको दिखने वाला है। अभी आपसे मैं जयपुर के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ। जयपुर में जो चांद का समय है वो रात के नौ बजकर सात मिनट है, लेकिन आप चांद को नौ बजकर चालीस मिनट के बाद ही आसमान में काफ़ी अच्छे तरीके से देख पाओगे। अब बात करते हैं दोस्तों अहमदाबाद की। अहमदाबाद में जो चांद का समय है वो रात के नौ बजकर पच्चीस मिनट है, लेकिन आप चांद को दस बजे के आसपास आसमान में काफ़ी अच्छे तरीके से देख पाओगे। अभी आपसे मैं मोहाली के बारे में डिस्कस करता हूँ। मोहाली में जो चांद का समय है वो दोस्तों रात के नौ बजे है, लेकिन आप इसे रात के नौ बजे चालीस मिनट के आसपास चांद को आसमान में काफ़ी अच्छे तरीके से देख सकते हो। मोहाली के बाद बात करते हैं दिल्ली की। दिल्ली में जो चांद का समय है वो रात के आठ बजकर फिफ्टी एट मिनट है, लेकिन आप चांद को रात के नौ बजकर चालीस मिनट के आसपास काफ़ी अच्छे तरीके से चांद आपको दिखने वाला है। लखनऊ में जो चांद का समय है वो आठ बजकर छियालीस मिनट है, लेकिन आप चांद को साढ़े नौ बजे के आसपास आसमान में काफ़ी अच्छे तरीके से देख सकते हो। और अंत में दोस्तों कानपुर की बात करें तो कानपुर में जो चांद का समय है वो आठ बजकर फोर्टी नाइन मिनट है, लेकिन आप चांद को साढ़े नौ बजे के आसपास यानी कि नौ बजकर तीस मिनट के आसपास जय आपको काफ़ी अच्छे तरीके से आसमान में दिखने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे सकट चौथ के बारे में डिस्कस किया है कि सकट चौथ के दिन कौन-कौन से शहर में किस किस समय पर चांद निकल सकता है। दोस्तों अगर आपको कुछ और शहरों के बारे में जानकारी लेनी है तो मैंने पहले से ही एक वीडियो बना दी है, आप उस वीडियो को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी, अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।